क्या आप जानते हैं कि क्या भारत में संसदीय विशेषाधिकार संहिताबद्ध है? प्रत्येक सदन और इसके सदस्यों तथा समितियों को प्रदान किए गए अधिकारों, विशेषाधिकारों तथा उन्मुक्तियों को परिभाषित करने के लिए संविधान के अनुच्छेद 105 बटे एक के खंड तीन के अनुसरण में संसद तथा राज्य विधायिकाओं द्वारा अभी तक कोई विधान नहीं बनाया गया है। इस प्रकार का विधान न होने की स्थिति में संसद के सदनों और राज्य विधायिकाओं तथा उनके सदस्यों तथा समितियों के अधिकार, विशेषाधिकार तथा उन्मुक्तियाँ वही होंगी जो संविधान के चवालीसवें संशोधन अधिनियम 1978 की धारा 15 के लागू होने से तत्काल पूर्व सभा और उसके सदस्यों तथा समितियों को प्राप्त थी। कि शून्यकाल क्या है? प्रश्नकाल और सभा पटल पर पत्र रखे जाने के तत्काल पश्चात तथा किसी सूचीबद्ध कार्य को सभा द्वारा शुरू करने से पहले के समय का लोकप्रिय नाम शून्यकाल है। चूँकि ये मध्याह्न 12 बजे शुरू होता है, इस अवधि को शिष्ट भाषा में शून्यकाल कहते हैं। लोकसभा में कथित शून्यकाल में मामले उठाने के लिए सदस्य प्रतिदिन पूर्वाह्न 10 बजे से पूर्व जिस महत्वपूर्ण विषय को सभा में उठाना चाहते हैं, उसके बारे में स्पष्टता बताते हुए अध्यक्ष को सूचना देते हैं। सभा में ऐसे मामले को उठाने या नहीं उठाने की अनुमति देना अध्यक्ष पर निर्भर करता है। संसदीय प्रक्रिया में शून्यकाल शब्द को औपचारिक मान्यता प्राप्त नहीं है। कि मैग्मा भंडार अर्थात मैग्मा चैम्बर क्या है? ये भूगर्भ में स्थित वो भाग है जहाँ शैलें तृप्त तरल मैग्मा के रूप में पाई जाती हैं। ये भूतल पर प्रकट होने वाले मैग्मा या लावा का स्रोत होते हैं। मैग्मा भंडार स्थायी व अस्थायी दोनों ही प्रकार के होते हैं। अधिकांश भूवैज्ञानिकों के अनुसार भूखंड के नीचे लगभग पैंसठ किलोमीटर की गहराई पर पृथ्वी के केंद्रीय भाग के चतुर्दिक बेसाल्ट की एक परत पाई जाती है, जो प्रायः ठोस अवस्था में रहती है, किंतु ऊपरी दबाव में कमी आने पर ये तरल रूप अर्थात मैग्मा के रूप में परिवर्तित हो जाती है। इस प्रकार ये स्थायी मैग्मा भंडार है। स्थानीय या अस्थायी मैग्मा भंडार पृथ्वी की सतह के नीचे किंतु अपेक्षाकृत अधिक समीप होते हैं, जिसमें शैल सामान्यतः ठोस अवस्था में होती है, परंतु ऊपरी दबाव कम होने पर वे पिघल जाती हैं। ज्वालामुखी उद्गार के समय स्थानीय मैग्मा भंडार से निकलकर मैग्मा अर्थात लावा भूतल पर प्रकट होता है। कि मोनाडनॉक क्या है? किसी भूखंड के सामान्य अपरदन चक्र की अंतिम अवस्था में निर्मित संप्राय मैदान में सामान्य सतह से ऊपर उठे हुए कठोर शैलों के अवशिष्ट टीले।
समस्त क्षेत्र अपर्दित होकर अपने आधार तल को प्राप्त कर लेता है और समप्राय मैदान बन जाता है। अधिक कठोर तथा प्रतिरोधी शैलों के कुछ भाग विशेषक अपरदन अर्थात डिफरेंशियल इरोजन के कारण कम अपर्दित हो जाते हैं और समतल सतह के ऊपर टीले के रूप में दिखाई पड़ते हैं। इनका नामकरण संयुक्त राज्य अमेरिका के अपलेशियन क्षेत्र के मोनाडनॉक पर्वत के आधार पर किया जाता है। कि कम पानी वाले क्षेत्रों में कौन सी ऐसी फ़सलें उगाई जाएँ जो उन क्षेत्रों हेतु उपयोगी हों। देश में कम पानी वाले इलाकों में, जैसे राजस्थान, उत्तर प्रदेश का पश्चिमी क्षेत्र, आगरा मंडल, आगरा, मथुरा, फिरोजाबाद एवं मैनपुरी ज़िले में ये ज़रूरी है कि अधिक पानी चाहने वाली फ़सलों, धान, गेहूँ की जगह फ़सल चक्र में कम सिंचाई वाली फ़सलें, ज्वार, बाजरा, मक्का खरीफ में तथा राई सरसों रबी मौसम में की ओर विशेष ध्यान दिया जाए। पश्चिमी उत्तर प्रदेश के बुलंदशहर, मेरठ, सहारनपुर, मुजफ्फरनगर, शाहजहांपुर आदि जिलों में धान के बाद गन्ने की फ़सल को पानी की सबसे अधिक ज़रूरत होती है। अतः गन्ने के बजाय फलों और सब्जियों जैसे केला, संतरा, कीनो, आम, अमरूद, खरबूज, तरबूज आदि की भी खेती कर सकते हैं। ज्वार में अनेक तत्व पाए जाते हैं, जैसे राइबोफ्लेविन, मैग्नीशियम, लोहा, तांबा, phosphorus, potassium, protein, calcium, fibre प्रचुर मात्रा में। मक्का में आँखों के लिए उपयोगी तत्व कैरोटिनॉइड, विटामिन ए, कैंसर से लड़ने में उपयोगी फेरुलिक एसिड, एनीमिया में कारगर विटामिन बी ट्वेल्व, खांसी का इलाज आदि हेतु उपयोगी मक्का है। बाजरा में गुण पाचन क्रिया में सहायक, वज़न घटाने में मददगार, गर्भावस्था में उपयोगी, डायबिटीज़, दिल के मरीजों हेतु लाभप्रद है। अतः इन तीनों फ़सलों को खरीफ में उगाकर कम पानी की दशा में भी अच्छी उपज ली जा सकती है। कि आंवला का सेवन एक रामबाण औषधि की तरह है, इसे जानिए। आंवला, इंडियन गूसबेरी, वानस्पतिक नाम एम्बेलिका ऑफिसिनेलिस, कुल यूफोरबिएसी। एक औषधीय फल है जिसे आंवला एक गुण अनेक के नाम से पुकारा जाता है, जिसमें विटामिन सी खाने वाले भाग में 600 मिलीग्राम प्रति 100 ग्राम में विटामिन सी प्रचुर मात्रा में पाई जाती है। आंवला से पापड़, कैंडी, पेठा बॉल्स, फ्राई, सब्ज़ी, चिप्स, च्यवनप्राश आदि भोज्य पदार्थ बनाए जाते हैं। आंवला सेहत की दृष्टि से बेहद लाभप्रद है। स्मरण शक्ति को दुरुस्त रखने की ताकत रखता है। सर्दियों में आंवले का सेवन रामबाण औषधि की तरह है। आंवला नवमी को विशेष रूप से आंवले के पेड़ की पूजा की जाती है। बहुत से स्थानों पर तो पूरा परिवार आंवले के पेड़ के नीचे बैठकर भी भोजन करता है। आंवले की प्रजातियाँ लक्ष्मी बावन, वाराणसी, हाथी झूलिया फ्रांसिस, कृष्णा, नरेंद्र आंवला छह, सात व दस, बलवंत आनंद एक व दो आदि प्रचलित हैं।
कि वक्फ क्या हैं? कुछ वक्फ ऐसे होते हैं जिनका लाभ अमीर एवं गरीब दोनों उठाते हैं। ये निम्नवत हैं। एक, मस्जिद व नमाज़ के मैदान। दो, इमामबाड़ा। तीन, रोज़े व दरगाह। चार, कब्रिस्तान। पाँच, स्कूल कॉलेज। छह, अस्पताल। सात, खानकाह। कि स्टेलेक्टाइट एवं स्टेलेगमाइट क्या हैं? स्टेलेक्टाइट एवं स्टेलेगमाइट कास्ट प्रदेश की निक्षेपात्मक स्थलाकृतियाँ हैं। भूमिगत कंदराओं की छत से निचले स्तर पर पदार्थों का निक्षेप होने लगता है। ये निक्षेप लंबे किंतु पतले स्तंभों के रूप में होता है, जो कि कंदरा की फर्श की ओर बढ़ते चले जाते हैं। इन लटकते हुए स्तंभों को स्टेलेक्टाइट कहा जाता है। इसके अतिरिक्त जब कंदरा की छत से रिसने वाले जल की मात्रा यदि कुछ अधिक होती है तो वो सीधे टपक कर कंदरा के फर्श पर पहुँच जाता है, जिससे कंदरा के फर्श पर निक्षेपात्मक स्तंभ का निर्माण हो जाता है। धीरे धीरे निक्षेप द्वारा इन स्तंभों की ऊंचाई ऊपर की ओर बढ़ती जाती है। इस प्रकार के स्तंभों को स्टेलेगमाइट कहते हैं। पृष्ठ संख्या एक सौ पिचासी।